दोस्तों, अगर आप 2024 के अंदर अपना एक zero balance account open करना चाहते हो, जिसमें कि अगर आप पैसे ना भी रखो तो आपको कोई भी चार्जेस ना लगाए जाएं, तो यहां पर आपको बताने वाला हूं indusind bank के indie account के बारे में। ये जो अकाउंट है आप जीरो बैलेंस से ही ओपन कर सकते हो। इसमें अगर आप पैसे नहीं भी रखोगे तो आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगाए जाएंगे। इसी के साथ में इस अकाउंट पर आपको जो इंटरेस्ट मिलता है वो भी लाइक एफडी पर जो इंटरेस्ट मिलता है वो आप सेविंग अकाउंट के अंदर पा सकते हो। इसी के साथ में ये जो अकाउंट है वो आधार के जरिए फ्यू मिनट के अंदर आप ओपन कर सकते हो। पूरा प्रोसेस मैं लाइव दिखाऊंगा। सबसे पहले तो आप सभी को indusind bank की एक एप्लीकेशन है, indusind bank इंडी करके। डायरेक्ट लिंक आपको इस एप्लीकेशन का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद में फर्स्ट टाइम आप इसे ओपन करोगे तो यहाँ पर कुछ परमिशन आपको अलाउ करने के लिए बोली जाती हैं, जिनको आपको अलाउ कर देना है। देन आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का एक बैनर आएगा जहां पर आपको दिखाया गया है कि इस अकाउंट के अंदर आपकी जो स्पेंडिंग होगी उस पर आपको जेम पॉइंट मिलेंगे, जो कि यूपीआई से जो ट्रांजैक्शन करते हो उस पर भी आपको मिलने वाले हैं। यहाँ पर जो भी जेम्स पॉइंट आप अर्न करोगे उनको आप इजीली अपने बैंक अकाउंट के अंदर रिडीम भी कर सकते हो इसी एप्लीकेशन के जरिए। इसके अंदर आपको क्रेडिट लाइन का भी बेनिफिट मिल जाता है। अगर आपको कभी भी लोन की जरूरत हो तो यहाँ पर आपको इंडी क्रेडिट लाइन का एक फीचर मिलता है, जिसमें आप 5 लाख रुपए तक का जो लोन है वो इजीली पा सकते हो। तो यहाँ पर हम सेविंग अकाउंट अभी खोलना चाहते हैं तो हमें स्टार्ट नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है, एग्री के ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। देन हमें यहाँ पर अपना जो मोबाइल नंबर है वो इंटर करना है और सबमिट की टैब पे क्लिक करना है। यहाँ पर भी आपके मोबाइल फ़ोन पर एक ओटीपी आएगा, उसको इंटर करना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर ऑथेंटिकेशन होते ही आप सभी के सामने एक पॉपअप आता है जहाँ पर आपको बताया जाता है कि इस एप्लीकेशन को यूज करने के लिए आपको एक पिन सेट करना होगा। 4 डिजिट का कोई भी नंबर जो आप रिमेंबर रख सको, यहाँ पर इंटर करना है, नेक्स्ट करना है। अगेन आपको री इंटर एम पिन के सेक्शन में वही पिन इंटर कर देना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इतना करते ही अब आप देखोगे कि हमारे सामने indusind bank के इंडी एप्लीकेशन के अंदर जितने भी प्रोडक्ट्स हैं जिनको हम अवेल कर सकते हैं उनकी एक पूरी ही लिस्ट आ जाती है। तो हम यहाँ पर जो सेविंग अकाउंट का ऑप्शन दिखाया गया है इस पर हम क्लिक करेंगे। देन आप इसके जो बेनिफिट है वो देख सकते हो, जिसमें कि सेविंग अकाउंट पर यहाँ पर indusind bank की तरफ से जो आपको इंटरेस्ट दिया जाएगा वो भी 6.75% का होने वाला है। और यहाँ पर इस अकाउंट के अंदर लिंक एफडी का भी फीचर आपको मिल जाएगा, यानी कि आपका जो अमाउंट है बीस हजार रुपये से जैसे ऊपर होगा तो ऑटोमेटिक एक एफडी क्रिएट हो जाती है, जिससे कि आपका एफडी का जो इंटरेस्ट है वो आपको मिलता है। तो यहाँ पर गेट स्टार्टेड की टैब पे हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर सबसे पहले तो हमें अपना जो पैन नंबर है वो इंटर करने के लिए बोला जाएगा। तो कैपिटल लेटर्स में अपना जो पैन नंबर है वो इंटर करना है, नेक्स्ट करना है और यहाँ पर अपना जो आधार नंबर है वो इंटर कर देना है। देन यहाँ पर भी आपको नेक्स्ट की टैब पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपके आधार कार्ड से जो भी आपका मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, जो कि ओटीपी आपको यहाँ पर इंटर करना है। तो इतना करते ही आप देखोगे कि हमारे आधार कार्ड पर हमारी जितनी भी इंफॉर्मेशन मौजूद थी वो यहाँ पर फेच होकर के आ चुकी हैं। तो यहाँ पर मैनुअली भी आप अपना जो एड्रेस है वो इसके साथ में जोड़ सकते हो। मेरे केस में ये जो एड्रेस है बिल्कुल ही सही है। हम यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप सभी को अपनी जो पर्सनल कुछ इन्फॉर्मेशन है वो इंटर करना है, जिसमें कि फादर का नेम, मदर का नेम, इसी के साथ में अपनी जो ईमेल आईडी है वो आपको फिल करना है। आपका मैरिटल जो भी स्टेटस है, आप मैरिड हो, सिंगल हो, सिलेक्शन करना है और नेक्स्ट की टैब पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर अपना ऑक्यूपेशन बताना है, आप एक हाउस वाइफ हो, स्टूडेंट हो या फिर आप एक बिजनेसमैन हो। आपकी जो भी एनुअल इनकम है, यहाँ पर कई सारे स्लैब दिखाए गए हैं, आपको सिलेक्शन करना है और नेक्स्ट करना है। अब जैसे हमने नेक्स्ट की टैब पे क्लिक किया है तो हमारे सामने एक पॉपअप आया है जहाँ पर नॉमिनी की जो डिटेल्स वो ऐड करने के लिए बताया जा रहा है, जिसमें कि अगर आप चाहो तो इस पेज को स्किप भी कर सकते हो। नॉमिनी का जो डिटेल है वो बाद में भी आप अपने अकाउंट से जोड़ सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि यहाँ पर साथ ही के साथ फ्यू मिनट्स लगने वाले हैं, अपना जो नॉमिनी का डिटेल है वो भी ऐड कर लो। तो अपना जो नॉमिनी है जिसको भी आप बनाना चाहते हो यहाँ पर उसका नेम एंटर करना है, अपना नॉमिनी से जो भी रिलेशन है यहाँ पर सिलेक्शन करना है, जो भी डेट ऑफ बर्थ है नॉमिनी की यहाँ पर आपको इंटर कर देना है। तो सबमिट करते ही आप देखोगे कि हमारा जो अकाउंट है वो यहाँ पर क्रिएट हो रहा है। थोड़ा सा आपको इस पेज पर वेट करने की जरूरत होगी। तो यहाँ पर हमारे सामने अकाउंट नंबर, इसी के साथ में आईएफएसओ कोड जनरेट होकर के आ चुका है। अब आगे इस प्रोसेस में बढ़ोगे तो आप सभी के सामने अगला जो पेज आता है जहां पर आप देखोगे कि इस अकाउंट के अंदर आपको फंडिंग करने के लिए बोला जा रहा है, जिसमें कि आप देखोगे कि दो कैटेगरी यहाँ पर दी गई है। पहला अकाउंट है सुपरस्टार, जिसके अंदर पच्चीस हजार से लेकर के उनचास हजार रुपए तक का जो अमाउंट है वो आप फंड कर सकते हो। इसी के साथ में मेगा स्टार यहाँ पर जो अकाउंट है इसके अंदर आपको पचास हजार रुपए की इनिशियल आपको फंडिंग करनी होगी। अब यहाँ पर ये जो फंडिंग वाला अमाउंट होता है ये ऐसा नहीं है कि आपको एवरेज बैलेंस मेंटेन करने की जरूरत होगी। ये एक ऐसा अमाउंट होता है जब भी आप अकाउंट ओपन कर रहे हो, अगर आपके पास में इतना फंड अवेलेबल है तो वो फंड आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो, जिससे कि इस अकाउंट के अंदर जो भी आपको बेनिफिट मिलेंगे वो आपको यहाँ पर दिखाए गए, जैसे कि एक्स्ट्रा आपको रिवार्ड पॉइंट मिलेंगे। इसी के साथ में डोमेस्टिक लॉन्ज एक्सेस भी आपको यहाँ पर मिलने वाला है, यानी कि अगर आप फ्लाइट से सफर करते हो तो वहाँ पर आप फ्री में फूड वगैरह इंजॉय कर सकते हो। इसी के साथ में फ्यूल अगर आप रिफिलिंग कराते हो तो तीन परसेंट का आप सभी को यहाँ पर बेनिफिट मिलने वाला है। इसी के साथ में डेबिट कार्ड में भी डिफरेंट है, यहाँ पर सुपरस्टार के अंदर वीजा प्लेटिनम मिलेगा। इसी के साथ में मेगा स्टार के सेक्शन में वीजा सिग्नेचर जो कार्ड यहाँ पर दिखाया गया है वो आपको दिया जाएगा। अब यहाँ पर कई सारे लोग सोचेंगे कि हमने अकाउंट को ओपन करने के लिए शुरुआत में जब बोला था कि ये जो अकाउंट है zero balance account है, इसके अंदर हमें कोई भी फंडिंग या फिर एवरेज बैलेंस मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं है। तो बिल्कुल ये बात सच है। यहाँ पर दो टाइप के जो अकाउंट है वो indusind bank ने आपको दिखा रखे हैं, जिसमें कि जो बेनिफिट है वो ज़्यादा मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको एवरेज बैलेंस मेंटेन करने की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन इनके जो अकाउंट है बेसिकली तीन टाइप के होते हैं, जो कि यहाँ पर मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ। ये जो अकाउंट है आप जीरो बैलेंस से ही ओपन कर सकते हो, ना ही कोई इनिशियल फंडिंग करने की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर आपको वो ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर डू इट लेटर का जो ऑप्शन दिया गया है इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर एक पॉपअप आता है कि आर यू श्योर आप स्किप करना चाहते हो, अभी फंड नहीं करना चाहते हो, तो बिल्कुल भाई हम अभी पैसे अकाउंट के अंदर नहीं डालना चाहते हैं। देन आप देखोगे कि अब हमारे सामने कंग्रेचुलेशन का जो पेज है वो आ चुका है। इसी के साथ में आपको यहाँ पर फुल केवाईसी करने का भी ऑप्शन दिखाया गया है। तो सबसे पहले तो हमें इस अकाउंट के अंदर अपनी जो केवाईसी है वो कर लेना चाहिए। अब केवाईसी अगर हम करते हैं तो हमारा जो अकाउंट है वो पूरी तरीके से एक्टिवेट हो जाएगा। अकाउंट एक्टिवेट होने के बाद में इस अकाउंट के अंदर कोई भी लिमिटेशन नहीं रहेंगी, कितना भी अमाउंट इस अकाउंट के अंदर आप रख सकते हो। और यहाँ पर जैसे कि आप देखोगे कि अगर आप अपनी केवाईसी नहीं करोगे तो यहाँ पर मैक्सिमम आप अपने अकाउंट के अंदर दो लाख रुपए तक का जो पैसा है वो रख सकते हो। इसी के साथ में अकाउंट की जो वैलिडिटी है वो भी एक साल होने वाली है। तो इसके लिए यहाँ पर वीडियो केवाईसी का ऑप्शन दिया गया है, हम स्टार्ट वीडियो केवाईसी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको बताया गया कि आपके पास में अपना पैन कार्ड, आधार, इसी के साथ में एक प्लेन पेपर होना चाहिए, पेन होना चाहिए, जिससे कि आपको सिग्नेचर भी करके दिखाने होंगे। तो हम रेडी हैं, हम यहाँ पर इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर कुछ परमिशन आपको अलाउ करने के लिए बोली जाएंगी। ध्यान रखना है किसी भी परमिशन को आपको स्किप नहीं करना है, सारी परमिशन को आपको अलाउ करना है। तो आपको यहाँ पर बेसिकली टिक करना है कि सारी चीजें आपके पास अवेलेबल हैं। तो ओरिजिनल पेन है, बिल्कुल प्लेन पेपर है हमारे पास में, इसी के साथ में एक ब्लू या फिर ब्लैक पेन होना चाहिए। तो सारी चीजें यहाँ पर हम यहाँ पर टिक करने का जो ऑप्शन दिया गया इस पर क्लिक करेंगे और आप सभी के सामने इस तरीके से कुछ काउंटडाउन चलने लगता है। और यहाँ पर भी आप देखोगे कि ऑटोमेटिक हमारी जो कॉल है वो यहाँ पर बैंक कर्मी के साथ में कनेक्ट हो चुकी है। यहाँ पर बैंक कर्मी की तरफ से जो भी आप सभी से इंफॉर्मेशन मांगी जाती है उनके साथ में बात करना है, जो नेम है आपका, जो भी ऑक्यूपेशन है उसके बारे में पूछा जाता है और यहाँ पर आपको पेन दिखाना होता है, सिग्नेचर आपको करके दिखाने की ज़रूरत होती है। उसके बाद में आपका जो अकाउंट है यहाँ पर पूरी तरीके से उसकी जो फुल केवाईसी है वो कर दी जाती है। अब यहाँ पर जैसे कि ये जो अकाउंट है आपका ओपन होने के बाद में कैसे इसको यूज़ करना है उसके लिए बता देता हूँ। तो इसी एप्लीकेशन में दोबारा से आप आओगे, आपका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली फुल केवाईसी होने के बाद में यहाँ पर अपना जो नंबर है आप इंटर करोगे, सबमिट करोगे। तो पहले जैसे कि आप सभी के सामने अकाउंट ओपन करने का पेज आया था, लेकिन यहाँ पर आप सभी लोग दोबारा से जब आओगे तो इस पोर्टल के अंदर लॉगिन हो जाओगे, जहाँ पर अकाउंट के अंदर किसी को भी पैसे भेजना है या रिसीव करना है या फिर कोई बिल पेमेंट करना है, बैंक टू बैंक पैसे किसी को ट्रांसफर करना है, इसी के साथ में मनी किसी से कलेक्ट करना है, रिक्वेस्ट देना है, तो ये सारे फीचर्स आप सभी को मिल जाते हैं। इसी के साथ में जैसे कि आपको फिक्स्ड डिपॉजिट करना है और क्रेडिट लाइन जैसे कि लोन का जो बेनिफिट है वो भी आप लेना चाहते हो, तो ये सारे फीचर्स यहाँ पर आपको दिखाए गए हैं। तो आप यहाँ पर देखोगे कि इस अकाउंट के अंदर हमारा जो फंड है वो अभी भी जीरो है, क्योंकि हमने zero balance account open किया, कोई भी फंड हमने डिपॉजिट नहीं किया है। और यहाँ पर ये जो बैलेंस है, आप चाहो तो आपका जो कोई पुराना अकाउंट पहले से ओपन है, यहाँ पर आप यूपीआई के जरिए उस अकाउंट से जो पैसे हैं वो ऐड कर सकते हो। इस अकाउंट पर आपको एक virtual debit card भी मिल जाता है। ये जो डेबिट कार्ड है, अगर आप इस डेबिट कार्ड की टैब पे क्लिक करोगे और कार्ड प्रेफरेंस के ऑप्शन पे क्लिक करोगे और यहाँ पर आप देखोगे कि आप सभी के सामने कई सारे ऑप्शन दिखाए गए हैं, जिसमें कि वर्चुअल आपको जो डेबिट कार्ड जारी हुआ है जो कि फ्री में भी आपको मिल गया है, इसके लिए आपको कोई भी चार्जेस देने की जरूरत नहीं है। तो जैसे कि आप देखोगे कार्ड कंट्रोल के सेक्शन में हम हैं, तो अभी आप देखोगे कि हमारा जो कार्ड है इस पर हमने कोई भी राइट इनेबल नहीं किए हैं। अभी आप देखोगे कि इस कार्ड के जरिए अगर हम कहीं पर भी कोई पेमेंट करना चाहते हैं तो इसके लिए हमें इनेबल करने की ज़रूरत होगी। उसके बाद में यहाँ पर आप लिमिट भी सेट कर सकते हो कि भाई ऑनलाइन अगर हम परचेस करें कितना लिमिट हो, सेट करोगे तो यहाँ पर आपने जो भी ऐप का पिन सेट किया उसको फिल करने के लिए बोला जाएगा। देन आप सभी के सामने आपका जो कार्ड है वो देखने को मिल जाता है। कार्ड प्रेफरेंस के ऑप्शन पे क्लिक करके कभी भी इस कार्ड की जितनी भी डिटेल है वो आप यहाँ पर देख सकते हो। बाकी यहाँ पर ये जो कार्ड आपका जारी हुआ है ये कार्ड आप फिजिकल भी अपने घर के पते पर पा सकते हो। यहाँ पर आपको अप्लाई फॉर फिजिकल कार्ड का ऑप्शन दिया गया है, जिस पे क्लिक करके आप इस कार्ड को आप अपने घर के पते पर पोस्ट के माध्यम से पा सकते हो। तो इस तरीके से आप सभी लोग indusind bank के अंदर अपना जीरो बैलेंस से जो अकाउंट है वो ओपन कर सकते हो। अब indusind bank के अलावा मैंने कई सारे अन्य बैंक के अंदर भी zero balance account को कैसे ओपन करना है मैंने वीडियो पहले ही रिकॉर्ड कर रखे हैं। अगर आप कोटक महिंद्रा बैंक या फिर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अंदर अपना zero balance account open करना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने वो सारे लिंक दे रखे हैं, क्लिक करके हमारे अन्य जो वीडियो हैं उनको आप देख सकते हो। बाकी आज का जो वीडियो है आप सभी को कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताना। चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना और आप सभी के मन में कोई भी सवाल है, किसी भी तरीके की कोई परेशानी आप फेस कर रहे हो तो मुझे लिख करके जरूर बताना। और हम मिलते हैं ऐसे ही एक नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।